Phonepe Ko Chalu Kaise Kare, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कंप्लीट प्रोसेस। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। Phonepe Ko Chalu करने के लिए आप प्ले स्टोर से Phonepe एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेंगे, या नहीं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से क्लिक करके आप Phonepe को डाउनलोड कर सकते हैं डायरेक्टली प्ले स्टोर से। Phonepe ऐप्स को इंस्टॉल करने के बाद आप इसे ओपन कर लेंगे और ओपन करने के बाद यहाँ पे एक मोबाइल नंबर दे देंगे। वह मोबाइल नंबर देंगे जो आपके बैंक अकाउंट में रजिस्टर हो, जिससे आपका खाता खुला हुआ हो। उसके बाद इस मोबाइल नंबर पे बैंक की तरफ से ओटीपी भेजा जाएगा। ओटीपी ऑटोमेटिक यहाँ पे सबमिट हो जाएगा। इसके बाद आप सभी परमिशन को आप अलाउ कर देंगे, वो लोकेशन का हो या फ़ोन कॉल्स का हो या कैमरे का। तो यहाँ पे सभी परमिशन को अलाउ करने के बाद यहाँ पे ऐड बैंक अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपका बैंक अकाउंट को लिंक करने के लिए Phonepe के साथ। तो चलिए यहाँ पे हम क्लिक कर देते हैं और क्लिक करने के बाद जो भी आपका बैंक अकाउंट है उसको आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। बहुत सारे बैंक अकाउंट मिलेगा, तो मेरा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का है। तो चलिए हम एसबीआई पे क्लिक कर देते हैं। हम एसबीआई पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बैंक और Phonepe के साथ वेरिफिकेशन किया जाएगा। वेरिफिकेशन होने के बाद यहाँ पे यूपीआई पिन सेट करने का ऑप्शन दिया जाएगा। यहाँ पे क्लिक करेंगे, अपना डेबिट कार्ड का लास्ट का सिक्स डिजिट इंटर करेंगे और एक्सपायरी मंथ और एक्सपायरी ईयर इंटर करके प्रोसीड पे क्लिक कर देंगे तो आपका यूपीआई पिन बन जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बिल पे कर सकते हैं, रिचार्ज कर सकते हैं। अगर आपको Phonepe से अपना बैंक का बैलेंस चेक करना है तो चेक बैलेंस पे क्लिक कर देंगे और जो भी बैंक है उस पे क्लिक कर देंगे और अपना यूपीआई पिन इंटर करेंगे तो आपका बैंक का बैलेंस यहाँ पे बता दिया जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगर आपको क्यूआर कोड को स्कैन करके पेमेंट करना है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और सभी परमिशन को अलाउ कर देंगे। यहाँ पे किसी भी क्यूआर कोड को स्कैन करके आप पेमेंट कर सकते हैं। पैसा भेजने के लिए यहाँ पे मोबाइल नंबर से आप पैसा भेज सकते हैं, बैंक या यूपीआई आईडी से भी आप भेज सकते हैं और यहाँ पे सेल्फ अकाउंट में भी भेज सकते हैं और बैलेंस को चेक भी कर सकते हैं। इस पेज को ऊपर करेंगे तो यहाँ पे मोबाइल रिचार्ज हो गया, डीटीएच हो गया, इलेक्ट्रिसिटी हो गया। तो यहाँ पे इस सर्विस का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। जो भी आप ट्रांजैक्शन करेंगे, ट्रांजैक्शन हिस्ट्री को देखने के लिए यहाँ पे नीचे में हिस्ट्री पे आप क्लिक कर देंगे तो आज तक आपने जितने भी ट्रांजैक्शन पेमेंट किए होंगे, डेबिट क्रेडिट सभी यहाँ पे आपको दिखा दिया जाए। इसके बाद प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्यूआर कोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका क्यूआर कोड निकल जाएगा। और यहाँ पे थीम वगैरह चेंज करना चाहते हैं, लाइट डार्क, तो यहाँ पे थीम भी चेंज कर सकते हैं Phonepe का। जैसा कि आप देख सकते हैं पहले मेरा व्हाइट था, अब यहाँ पे ब्लैक हो चुका है।